तो दोस्तों पिछले क्लास में मैं आप लोगों को बताया था कि किस तरह से आप अलाइनमेंट टूल का यूज कर सकते हैं, अलाइनमेंट टूल में टेक्स्ट डायरेक्शन का कैसे यूज कर सकते हैं, सेल मार्जिन का कैसे यूज कर सकते हैं, ये सारा टूल्स मैं पिछले क्लास में बता दिया हूँ। अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो वीडियो के आई बटन में जाइए, वहाँ पे आपको वीडियो मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। और चलिए दोस्तों आज क्लास आगे बढ़ाते हैं और आज देखते हैं डाटा ग्रुप के जितने सारे टूल्स हैं इसको समझते हैं। तो डाटा ग्रुप के जितने सारे टूल्स हैं इसको समझने के लिए मैं यहाँ पे एक डाटा तैयार किया हूँ ताकि आप लोगों के उसके इफेक्ट को सही से समझा सकूँ। तो चलिए सबसे पहला देखते हैं हम लोग शॉर्ट। शॉर्ट कैसे यूज करेंगे वो हम लोग समझते हैं। तो आप पहले टेबल पे कहीं पर भी क्लिक कर दीजिए, आप जो टेबल बनाए उस पर कहीं पर भी क्लिक कर दीजिए। नॉर्मल समझिए कि शॉर्ट होता क्या है। पहले शॉर्ट अल्फ़ाबेट होता है। मान लीजिए आप ए से जेड रखना चाहते हैं या जेड से ए रखना चाहते हैं, उसको ये शॉर्ट दर्शाता है। तो चलिए सबसे पहले शॉर्ट पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए आपके पास एक शॉर्ट का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ शॉर्ट बाय पे क्लिक करना है। यहाँ जो डॉन एरो का चिन्ह दिया हुआ इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए आपका कुछ सीरियल नंबर, स्टूडेंट नेम जो हेडिंग दिए हैं वो यहाँ पे सारा शो करेगा। तो आप सबसे पहले सीरियल नंबर पे क्लिक कीजिए। उसके देखिए जैसे आप सीरियल नंबर पे क्लिक करेंगे तो टाइप में ऑलरेडी नंबर ले लेगा, क्योंकि सीरियल नंबर क्या हुआ, नंबरिंग हुआ, इसलिए नंबर ले लेगा। और यहाँ पे आता है असेंडिंग या डिसेंडिंग, तो आपको किस मोड में रखना है, असेंडिंग या डिसेंडिंग। तो देखिए ऑलरेडी हमारा असेंडिंग है क्योंकि वन टू थ्री फोर से है स्टार्ट, यानी कि असेंडिंग में हम इसको करना चाहते हैं डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो चलिए इसको हम डिसेंडिंग पे क्लिक कर देते हैं और ओके कर देते हैं। तो देखिए अभी आप देख रहे हैं कि हमारा जो अमित था वो नीचे था, लेकिन जैसे ही हम डिसेंडिंग मोड पे किए तो ये नीचे से ऊपर आ गया, यानी अब क्या हो गया, फोर थ्री टू वन हो गया। तो यही था असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर नंबरिंग का। आइए हम लोग फिर से चलते हैं शॉर्ट में। फिर से शॉर्ट में जाने के बाद अब इसको हम लोग असेंडिंग कर लेते हैं। असेंडिंग करने के बाद फिर से ओके कर लेते हैं। तो जैसे असेंडिंग कर दिए तो फिर से डिसेंडिंग ऑर्डर जो मेरा हुआ था वो फिर से असेंडिंग हो गया, वन टू थ्री फोर हो गया। अब चलते हैं आगे, फिर समझते हैं, शॉर्ट में चलते हैं। शॉर्ट में जाने के बाद यहाँ से जो शॉर्ट बाय है इस बार डॉन एरो पे क्लिक कीजिए। इस बार स्टूडेंट नेम पे चलते हैं। स्टूडेंट नेम में जाने के बाद देखिए जैसे आप स्टूडेंट नेम पर आप क्लिक किए तो टाइप में जो टेक्स्ट हो गया, पहले नंबरिंग था अब टेक्स्ट हो गया, क्योंकि स्टूडेंट नेम जो होता है वो टेक्स्ट होता है, तो इसलिए यहाँ पे ऑलरेडी अपने से टेक्स्ट सेव कर लिया। यहाँ पे देखिए इसके डाउन एरो कीजिए, यहाँ पे तीन चीज दिया गया है, एक टेक्स्ट है, एक नंबर है, एक डेट है। तो अपने अनुसार ये खुद से सिलेक्ट कर लेगा। बस आपको यहाँ शॉर्ट बाय पे क्लिक करना है, आप जैसा रखेंगे वो ऑटोमेटिक सेलेक्ट ले लेगा। उसके बाद आपको यहाँ से चलना है असेंडिंग या डिसेंडिंग। तो स्टूडेंट नेम में अब हमको अल्फाबेट सेट करना है, असेंडिंग करना है या डिसेंडिंग करना है। तो चलिए हम फिलहाल असेंडिंग में देखते हैं करके क्या होता है।
तो देखिए जैसे असेंडिंग किए तो यहाँ पे ए अल्फ़ाबेट से जो था, यानी कि ए आता है, ए के बाद फिर एम आता है, तब आर आता है, तब एस आता है, ये ऑटोमेटिक अपने से सेलेक्ट ले लिया। और एक चीज़ ध्यान देंगे दोस्तों कि जो अमित का जो मार्कशीट था वो भी चेंज हो गया, यानी कि यहाँ जो नीचे था वो ऊपर आ गया, यानी इसके अनुसार ही वो अपने जगह पे आ गया। देख रहे हैं यहाँ पे फोर थ्री वन टू हो गया। तो इस तरह से आप स्टूडेंट नेम का भी अल्फ़ाबेट चेंज कर सकते हैं। फिर से चलते हैं हम लोग शॉर्ट पे। शॉर्ट पे जाने के बाद इसको फिर से डिसेंडिंग कर लेते हैं, जिस तरह से था मेरा ऑर्डर उस तरह से कर लेते हैं और इसको ओके कर लेते हैं। तो देखिए फिर से हमारा डिसेंडिंग ऑर्डर में आ गया। अब डिसेंडिंग ऑर्डर में जाने के बाद देखिए क्या हो गया कि हमारा फिर से चेंज हो गया, टू वन थ्री फोर हो गया। किसके अनुसार हो गया ये? स्टूडेंट नेम के अनुसार हो रहा है, सीरियल नंबर के अनुसार नहीं हो रहा है। इसलिए आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि आप बोलेंगे जब डिसेंडिंग ऑर्डर हुआ तो फिर से पहले जैसा होना चाहिए, तो वैसा नहीं होगा। डिसेंडिंग ऑर्डर में फिर से एस आर एम ए होगा और यहाँ से आपका सीरियल नंबर भी चेंज हो जाएगा स्टूडेंट नेम के जैसा। चलिए फिर से मैं सही कर लेता हूँ सीरियल नंबर को यहाँ से, क्योंकि सारा कुछ चेंज हो गया है, इसलिए मैं शॉर्ट में चलता हूँ। फिर से शॉर्ट में जाने के बाद सीरियल नंबर पे, और सीरियल नंबर पे जाने के बाद इसको असेंडिंग ऑर्डर कर लेता हूँ। तो देखिए फिर से मेरा जैसे था वैसे हो जाएगा। इस तरह से आप शॉर्ट का यूज कर सकते हैं। अगला ऑप्शन इसी में आता है रिपीट header रो का। तो देख रहे हैं अभी ये हाइड है, अब इसको हम लोग अनहाइड कैसे करेंगे? तो सबसे पहले समझिए कि रिपीट header रो का मतलब क्या होता है। मान लीजिए आप कभी इसी पेज पे काम कर रहे हैं और नेक्स्ट पेज अगर आ गया आपके पास, सपोज कि मैं बता रहा हूँ कि आप इस तरह से काम कर रहे हैं, काम करते जा रहे हैं, इस तरह से काम करते जा रहे हैं पेज पे। तो देखिए यहाँ पर से मैं टैब की मदद से मैं दूसरे पेज पे पहुँच गया हूँ काम करते करते। अब दूसरे पेज पे जब आप पहुँच जाएँगे तो देखिए फर्स्ट पेज पे तो आपका हेडिंग है ही, लेकिन बहुत लोग होते हैं ना कि नहीं फर्स्ट पेज पे हेडिंग होता है, मैं दूसरा भी निकालूं, दूसरे पेज पे भी हेडिंग हो, सेम हेडिंग हो, तो उसके लिए आप लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे रिपीट हेडर का यूज करेंगे। तो देखिए अभी फर्स्ट पेज हमारे पास है, ये ओपन फर्स्ट पेज है, और सेकंड पेज पे देखिए कोई हेडिंग नहीं है। अब चलिए सेकंड पेज पे नीचे चलता हूँ और देखिए मैं सेकंड पेज पे आ गया हूँ। आप यहाँ से देख सकते हैं पेज टू ऑफ टू है, सेकंड पेज पे आ गया हूँ और यहाँ पे कोई हेडिंग नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि सेकंड पेज पे भी हेडिंग हो तो इसके लिए आपको चलना होगा रिपीट header रो पे। तो कैसे सेट करेंगे चलिए मैं दिखाता हूँ। फिर से चलते हैं हम लोग ऊपर, कर्सर को ऊपर करते हैं। अब देखिए करना क्या है आपको कि यहाँ से जो हेडिंग है, serial number, student name, Hindi में जो भी हेडिंग है, आप इसको सेलेक्ट कर लीजिए इस तरह से।
सेलेक्ट करने के बाद देखिए आपका जो रिपीट हाइड रो था, जो अभी हाइड हुआ था, वो आपका शो करने लगा। अब आप इस पर एक बार बस क्लिक कर दीजिए। जैसे आप क्लिक कर देंगे तो देखिए आप सेकंड पेज पे चलिए यहाँ से, तो देखिए यहाँ पे फिर से आपका एक हेडिंग शो करने लगा। तो इस तरह से आप रिपीट header रो का फिर से आप मान लीजिए तीसरे पेज पे जाइएगा तो तीसरे पेज पे भी लगा सकते हैं। इस तरह से अपने अनुसार आप यूज कर सकते हैं रिपीट header रो का, जितने पेज पे चाहिए लगाना आप लगा सकते हैं अपने अनुसार। चलिए अब हम लोग अगला ऑप्शन में आते हैं। अगला ऑप्शन है यहाँ पे कन्वर्ट टू टेक्स्ट, यानी कि अब जो आप टेक्स्ट बनाए, जितना सारा tables बनाए उसको आप टेक्स्ट में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो इस टूल की मदद से कर सकते हैं। चलिए मैं अब दिखाता हूँ। यहाँ पे जितने सारे tables है वो खत्म हो जाएंगे, सिर्फ आपके पास केवल जितना आप लिखे हैं बस वो रहेगा, जो आपका टेक्स्ट है बस उतना सा ही इस पे रहेगा। तो, तो टेबल पे कहीं पर भी आप एक बार क्लिक कर दीजिए, उसके बाद चलिए कन्वर्ट टू टेक्स्ट कीजिए। अब जैसे कन्वर्ट टू टेक्स्ट कीजिएगा तो आपके पास एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा कन्वर्ट टू टेक्स्ट का। तो आपको इसमें करना क्या है, तो सिंपल सा आप ओके कर दीजिए, कुछ भी आपको इसमें नहीं करना, सिर्फ ओके कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पर से टेबल खत्म हो गया है और केवल आपका टेक्स्ट दिख रहा है। फिर से मैं कंट्रोल जेड करता हूँ। तो यही था कुछ डेटा tools का यूज। अगला एक ऑप्शन बचता है फॉर्मूला। तो फ्रेंड्स फॉर्मूला काफ़ी लंबा है, इसलिए मैं इस पे एक वीडियो ही बना दूंगा ताकि आप लोग अच्छी तरह समझ पाएंगे। तो आज के लिए आप लोग बस इतना सा ही टूल पे कोशिश करेंगे कमांड बनाने का। किसी तरह कोई दिक्कत हो तो आप हमारे Instagram को फॉलो कीजिए। तो इसी के साथ मिलते हैं अपने नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।
Yeah.